चलिए, सबसे पहले प्रेम विवाह की परिभाषा समझ लीजिए। इन this article, प्रेम विवाह क्या होता है? love marriage के फायदे benefits of love marriage in Hindi. Love marriage के नुकसान love marriage side effects in Hindi. प्रेम विवाह कैसे करें? How to do love marriage in Hindi. प्रेम विवाह क्या होता है? कहते हैं शादी जीवन भर का रिश्ता होता है। वहीं, अगर बात करें love marriage की तो इसका मतलब वैसी शादी से होता है, जहां लड़का लड़की एक दूसरे को पहले से ही जानते हैं और उनके बीच गहरा प्यार होता है। वे दोनों आपसी सहमति के साथ जब शादी करते हैं तो उसे ही प्रेम विवाह कहा जाता है। लेख में आगे हमने प्यार और विश्वास से भरपूर प्रेम विवाह के फायदों के बारे में विस्तार से बताया है। Powered by video player is loading, play, unmute, loaded, 0.18%, full screen. लेख के इस भाग में हम love marriage के फायदे बता रहे हैं। love marriage के फायदे benefits of love marriage in Hindi. प्रेम विवाह यानी love marriage के फायदे कई सारे हैं। अगर कोई पेरेंट्स प्रेम विवाह के लिए राजी नहीं होते हैं तो उन्हें इसके निम्नलिखित फायदे बताकर इसके लिए राजी कर सकते हैं। साथ ही अगर आप अभी तक love marriage से अनजान हैं तो यहाँ बताए गए फायदे आपको भी इसे करीब से समझने में मदद करेंगे। एक, मनचाहा जीवन साथी का मिलना। प्रेम विवाह का सबसे बड़ा फायदा है मनचाहे जीवन साथी का मिलना। अरेंज मैरिज की तरह love marriage में पार्टनर की तलाश घर वाले नहीं करते हैं, बल्कि लड़का या लड़की खुद अपनी पसंद से अपने लिए जीवन साथी का चुनाव करते हैं और फिर आपसी सहमति शादी करते हैं। दो, भरपूर प्यार से भरा रिश्ता। जैसा कि अपने नाम से ही जाहिर है कि प्रेम विवाह प्यार के रिश्ते पर टिका होता है। वहीं प्यार से संबंधित NCBI National Centre for Biotechnology Information की साइट पर एक रिसर्च मौजूद है, जिसमें कुछ महिलाओं ने बताया है कि अगर शादी से पहले ही शादीशुदा कपल के बीच प्यार हो तो उनके रिश्ते में शादी के बाद अधिक प्यार होता है। एक, यानी कि अरेंज मैरिज में जहां धीरे धीरे प्यार की डोर मजबूत होती है, वहीं love marriage में पहले से ही प्यार की डोर मजबूत बनी रहती है। तीन, साथी की बेहतर पहचान। love marriage का एक अन्य लाभ अपने साथी की बेहतर पहचान होना भी है। अरेंज मैरिज में जहां झट मंगनी पट ब्याह वाली गड़बड़ी होती है, वहीं love marriage में कपल अपने पार्टनर को काफ़ी अच्छी तरह से समझते हैं। वे एक दूसरे की पसंद नापसंद का पूरी तरह से ख्याल रखते हैं। साथ ही अच्छे व बुरे व्यवहार के बारे में भी अच्छे से परिचित होते हैं। इसलिए उनके रिश्ते में मनमुटाव की भी संभावना काफ़ी कम होती है। चार, लड़ाई झगड़े में कमी। वैसे तो किसी भी रिश्ते में लड़ाई झगड़ा होना आम माना जाता है, लेकिन अरेंज मैरिज के मुकाबले love marriage में इसकी संभावना थोड़ी कम होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि love marriage वाले कपल एक दूसरे को लंबे समय से जान रहे होते हैं, इसलिए उन्हें एक दूसरे की आदतों के बारे में अच्छे से जानकारी होती है। वे जानते हैं कि उनकी कौन सी बात सामने वाले को बुरी लग सकती है और कौन सी नहीं। पाँच, मन से खुश रहना। अगर अपनी मनचाही चीज़ मिल जाए तो भला कौन खुश नहीं होता। love marriage करने वाले लोगों के साथ भी ऐसा ही कुछ है। उन्हें अपनी पसंद का जीवन साथ मिलता है, जिससे उन्हें अपने जीवन में काफ़ी संतुष्टि मिलती है और वे आगे की लाइफ को भी खुशी खुशी बिता सकते हैं। प्लेवलूम zero hundred zero hundred ट्रूविड। स्क्रॉल कर जानिए side effect of love marriage. Love marriage के नुकसान love marriage side effects in Hindi. हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। जहां love marriage के फायदे हैं तो वहीं इसके कुछ नुकसान भी हैं। प्रेम विवाह के साइड इफेक्ट जानने के लिए इस भाग को पढ़ें।
एक, अपनों से दूर होना। प्रेम विवाह के लिए अगर परिवार वाले मान जाए तो इसमें कपल्स को कोई परेशानी नहीं होती। वहीं अगर परिवार वाले नहीं मानते हैं तो फिर यहाँ से कपल्स के लिए संघर्ष शुरू हो जाता है। कई बार तो उन्हें परिवार के खिलाफ भी जाना पड़ सकता है, खासकर तब जब साथी दूसरी जाति या धर्म का होता है। ऐसे में समाज के डर से परिवार, दोस्त व रिश्तेदार भी दूरी बना लेते हैं। इसे love marriage का सबसे बड़ा नुकसान माना जा सकता है। दो, समाज का अपराधी बनना। प्रेम विवाह करने वाले जोड़ों को कभी कभी समाज का साथ नहीं मिल पाता है। दरअसल सभी धर्म में अपने कुछ रीति रिवाज होते हैं जिन्हें समाज की खातिर मानना ही पड़ता है। वहीं अगर love marriage कर रहे कपल्स इन रीति रिवाजों को नहीं मानते हैं तो उन्हें यह समाज अपराधी मानने लगता है। इस समाज के नज़र उनका सही रिश्ता नहीं होता है। तीन, प्यार कम होने का डर। प्रेम विवाह करने वाले जोड़ों के मन में प्यार कम होने का डर भी बना रहता है, खासकर तब जब उनके बीच प्यार की सबसे अहम वजह किसी तरह का आकर्षण व उम्मीद से जुड़ा हो। ऐसे में साथी इस बात को लेकर असुरक्षित महसूस करने लगते हैं कि रिश्ते में वो आकर्षण खत्म होने पर साथी के प्यार में भी कमी हो सकती है। साथ ही अगर वो शादी के बाद अपने साथी की उम्मीदों को पूरा नहीं कर पाएंगे तो भी उनके साथी का आकर्षण धीरे धीरे उनकी तरफ से कम हो सकता है। चार, परिवारों के बीच मनमुटाव। love marriage को लेकर लड़का और लड़की दोनों के परिवार के बीच मनमुटाव की स्थिति पैदा हो सकती है। दरअसल इस प्रकार की शादी में कपल के परिवार एक दूसरे को अच्छी तरह से नहीं जान रहे होते हैं, इसलिए दोनों एक दूसरे से अधिक उम्मीद लगाकर बैठ जाते हैं। वहीं अगर उनकी इच्छाएं पूरी नहीं होती है तो फिर ऐसे में मनमुटाव की स्थिति पैदा हो सकती है। पाँच, बदनामी होने का डर। love marriage अगर दूसरे धर्म या जाति में हो तो इससे न सिर्फ लड़का लड़की बल्कि उनके घर वालों और रिश्तेदारों को भी बदनामी का डर बना रहता है। दरअसल कुछ परिवार ऐसे भी होते हैं जो जाति धर्म से ऊपर उठकर love marriage के लिए हामी भर देते हैं। ऐसे परिवार वालों को समाज अपनाने से मना कर देता है। इस वजह से उन्हें बदनामी का सामना करना पड़ सकता है। प्रेम विवाह कैसे करें, अब हम इसके बारे में बता रहे हैं। प्रेम विवाह कैसे करें, how to do love marriage in Hindi. ऐसा नहीं है कि प्रेम विवाह की राह बहुत ही आसान है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी love marriage हो तो लेख के इस हिस्से में बताए गए कुछ बातों का ध्यान जरूर रखें। ये बातें न सिर्फ आपके व आपके परिवार से जुड़ी है, बल्कि आपके साथी के लिए भी काफ़ी अहम हैं। एक, एक दूसरे के रीति रिवाज समझें। अगर प्रेम विवाह अपने से अलग धर्म या संस्कृति में कर रहे हैं तो ऐसे में अपने साथी के धर्म व संस्कृति का पूरा सम्मान करें। ऐसा करने से दोनों एक दूसरे को करीब से समझ सकते हैं और मन में एक दूसरे के प्रति सम्मान भी बढ़ सकता है। साथ ही पार्टनर व उसका परिवार भी दूसरे धर्म के प्रति अपने मन में सम्मान के दायरे को बढ़ा सकता है। दो, धैर्य रखें। love marriage एक कठिन फैसला होता है, ऐसे में कपल्स को धैर्य रखने की आवश्यकता होती है। शादी से पहले दोनों एक दूसरे को अच्छे से समझ लें, फिर साथ में मिलकर इस बारे में घर वालों को बताएं। अगर वो नहीं मानते हैं तो उन्हें भी थोड़ा समय दें ताकि वे इस रिश्ते को समझ सकें और उस पर दोबारा से सोच विचार कर सकें। तीन, तालमेल बिठाएं। हर रिश्ते में दोनों ही तरफ से काफ़ी कुछ एडजस्ट करना पड़ता है। ऐसे में love marriage में भी दोनों साथी को आपसी समझ से एडजस्टमेंट करना चाहिए।
ऐसा करने से दोनों ही अपने फैसले से खुश रहेंगे। साथ ही दोनों को परिवार से जुड़ी कुछ बातों व रीति रिवाजों को लेकर भी एडजस्टमेंट करना चाहिए ताकि वैवाहिक जीवन खुशहाली से भरा रहे। चार, जीवन साथी का ख्याल रखें। love marriage के फैसले को सफल बनाने के लिए जीवन साथी का ख्याल रखना भी जरूरी है। साथी की पसंद नापसंद से लेकर अपने हर फैसले में उनकी राय को शामिल करना भी जरूरी है। इससे love marriage के प्रति साथी को फैसला लेने में आसानी होगी और वह भी इस रिश्ते के प्रति खुद को संपर्ति करने में समर्थ हो सकेंगे। पाँच, खुद का स्टैंड लें। love marriage के लिए घरवालों को मनाना काफ़ी मुश्किल होता है। ऐसे में घरवालों के डर से अपने love marriage के फैसले के प्रति न मुकरें। दोनों साथी को मिलकर love marriage के लिए अपने अपने घरवालों को मनाना चाहिए। साथ ही यह love marriage क्यों करनी है और इससे आपका भविष्य कैसे बेहतर हो सकता है, इस बारे में भी परिवार वालों को समझना चाहिए। love marriage असल में दो दिलों का बंधन होता है, जिसके जरिए दो परिवार मिलते हैं। अगर यह फैसला सोच समझ कर लिया जाए तो सही है। वहीं अगर परिवार के खिलाफ जाकर इसका निर्णय लिया जाता है तो यह कई लोगों की जिंदगी तबाह कर सकता है। ऐसे में बेहतर होगा कि इस तरह का फैसला हमेशा परिवार की सहमति से ही लें और एक खुशहाल जिंदगी की शुरुआत करें। रेफरेंसेस।